कॉंग्रेस ने दसकों से हरियाना सहीत पूरे देश में ऐसी करप मानजिक्ता और करप सिस्टिम को विक्षित किया है। हरियाना तो कॉंग्रेस के करप्षन का बहुत बड़ा गड़ रहा है। दिल्ली के अपने सामराज्य का बड़ा हिट्सा कॉंग्रेस ने एक प्रकार्चे हरियाना के किसान और यहां के नौजवानों के हक को मार करके खड़ा किया हुआ है यही कारण है कि जब ब्रसाचार के बुलबुले फुटने लगते है तो कॉंग्रेस के नेथा जड़ा तील मिला जाते है अना अप्षना बोलने लग जाते है लोग सभाचुना के दरान मैंने कहा था कि देश को लूटने वाले को मैंने कहा था कि गत पांच साल देश को लूटने वालों को मैं जेल के दरवाजे तक ले आया हूँ और आने वाले पांच साल में वो अंदर चले जाएंगे और शुरुवात हो चुकी है और जब मैं कहता था कि जितने देश को लूटा है उनको लूटाना पड़ेगा तो ये सीना तान करके मुझे कहते थे अगर मोदी के पास सबूद है तो करके दिखाएं दिखा दिया ना अब जब इनके बड़े बड़े सुन्मा तिहाड जैल पहुँच रहे हैं तो फिर रोते फिर रहे हैं आप आजवस्त रहिए जिसने देश को ठगा है वो अब बचने वाला नहीं है यह पैसा आपका है यह आपका हक है हिंदुस्तान के नागरिकों का हक है हिंदुस्तान की युवापीडी का हक है और आपके हक की रक्षा के लिए ही मोदी मैदान में है लेकिन जो रास्त हित में पूरी इमानदारी से जुटा है उसके पीछे बाचापा सरकार चाए हर्याना की हो या फिर केंद्र की हो हम ऐसे इमानदार लोकों के साथ कंदे से कंधा मिला करके खड़े रहेंगे ये भी मैं आपको विस्वाद दिलाने आया